Hello everyone, तो आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं Class 11th के Unit was Diversity in Living World का First Lesson The Living World आज चैप्टर के नाम से आप सबको पता चल रहा होगा कि इस चैप्टर में हम क्या डिस्कुस करने वाले हैं इस चैप्टर में हम पढ़ेंगे सभी Living Organism के बारे में जो हमारे पूरे वर्ल्ल में प्रेस्ट है चाहिए वो प्लांस हो या कोई अनिमल हो अनिमल चाहिए और यूनिसलल हो या मल्टिसललल इन दोनों के बारे में हम इस चैप्टर में ब्रीफली डिस्कुस करेंगे So, स्टार्ट करते हैं From the first point कि हमारा जो वर्ल्ड है वो कितना जादा ब्यूटफुल है कितना वंडरफुल है यह बताने सकते हैं मतलब इतना जादा अच्छा है इतना बड़ा है यहां पर हर तरहीं के और्गनिसम पाए जाते हैं इधर लिविंग हो नॉन लिविंग हो कुषिवन पाए जाते ही रैई और जो हमारे ओर्गनिसम होते है वो अलग-अलग जगह पे रहते हैं चाहिए ज्चक ठंडी हो गर्म हो जंगल हो या quality water हो या fresh Leg हो तेजल जगध हो टेजर्सद हो था जगध हमारे और्गनिसमें पाए जाते हैं और अगर हम गैलोपिंग होर्स को देखें माइगरेटिंग बोच को देखें जो हमारे वेलीज में ब्यूरिफल फ्लार्स होते हैं या अटाइक शार को देखें इनकी सुन्दर्ता जो होती हैं कि यह हमें अंदर से हमारे भैक और चमतकार दोनों चीज़ को क् या घोड़ों को पास से दोड़ते हुए देखते हैं तो इससे हम डर जाते हैं लेकिन अगर हम यह ब्यूरिफल फ्लार्स को देखते हैं माइगरेटिंग बोच मतलब बोच को ओड़ते हुए देखते हैं यह सब चीज़े हमें बहुत ज़्यादा अच्छा फिल कराती हैं तो हमारा जो वर्ड है यहां पर हम कुछ चीज़ें हमें डराती हैं कुछ चीज़ें हमें चामतकार मतलब अच्छा फिल कराती हैं तो इसलिए हम स्पीछले से अपने इस वर्ड को डिफाइन करने के लिए यह कितना ब्यूर्टफुल है और देखें नेक्स पॉंट पॉइ प्रॉब्लिम सहोती हैं कि वेक्रीच को लेकर हैं और इस सेम क्म्यूंटी जो होती है उनके बीच जो होती हैं छैंब के उनके विच में ट्रैफिक उनको बहुत राओत करना होताmbol करना होता जाल के वीच्छ पॉत सार्य ऑक्टिविटीश होती है अधिकले के रिफून आट चीव्य वरान प्रप्रपित meditate, इसे हमें यह पता चलता है करता है अगर प्रप्रटोस कोड़ करेगा अगर इगा jedem तो कुझ्ष पॉलेंगे लौणता। होंगे उनके लिए स्पेस नहीं होगा इसे हमारे जो जो बॉड़ी है हमारा जो पूरी लाइफ है वो मतब की पूरी हर्ची स्ट्रक्चर खराब हो जाएगा हमारा करने में तो हम यहां पर देख रहे हैं कि हमारे जो अंदर जो परफॉर्म करती हैं उसके तो हमारे बॉड़ी में सारी एक्टिविटी नहीं हो पाती है प्रपरली सो हमें इससे हमारे जो लाइफ है उसके बारे में पाता है कि what is life सो अब हम हमारे इन सब को पढ़के हम यह फाना first question क्या होता है टेक्निकल हमारे question यह है कि जो living तथा non-living के क्या होता है इसका अंसर हम पहले chapter में डूंडेंगे next philosophy के लिए एक question होता है जो life के purpose है हम उसको जाने के प्रयास करेंगे लेकिन as a science student हम philosophy पर नहीं जा सकते है so हमें हमारा main focus का होना चाहिए कि what is living living क्या living what is living इस वारे में हम पढ़ेंगे और जाने के कोशिश करेंगे कि है क्या so हमारा question क्या what is living तो मारा इसका first one है life को define करने के लिए हम organism के distinct characters को देखते हैं distinct character मतलब हम उनके अलग-अलग characters को देखते हैं so उनके जो main characters होते हैं वो क्या है growth, reproduction, cellular organization, consciousness consciousness मतलब ability to sense towards the environment मतलब उनके क्या ability है environment के तरफ response करने की और self-replicating capability और self-regulation capability जो होती है यह उनके main characters होते हैं तो मैं दोबार repeat कर आप लोग नोट कर लिजिए growth, reproduction, cellular organization, consciousness, self-replicating and self-regulation capability these are the main characteristics of the living organism right and जो उनके अलग characteristics होते हैं जिससे कि Metabolism हो गया जहां पर self-replicate है और self-organize करना और उनकी जो aging है उनकी death है, cell division है, shape sizing है उनके जो body के अलग processes होते हैं these are the other characteristics of the living organism right हमें distinct character बताने से तो कुछ characters main होते हैं और कुछ उनके other features होते हैं वो भी आपको मैंने सब बता दीए और आप लोग अच्छे से note कर लिजएगा अब हम थोड़ा यहां पर हम सभी को समझने के कोशिश करेंगे मतलब कि जो भी हम अभी हमने पढ़े हैं के distinct character अब हम एक के करके उन सब के बारे में हम briefly discuss करेंगे सबसे पहले हम क्या चुनते हैं growth को तो हमें पता है कि जितने भी living organism है वो क्या करते हैं ग्रो करते हैं चाहिए वो internally करें या उपर से करें जिसके जितने भी organism होते हैं वो फॉस्ट में वह ग्रो करते हैं और हमें यह पता है कि जो growth होती है वो irreversible और permanent होती है मतलब अगर कोई इंसान एक बार grow कर रहा है वो दुबारा से अपनी वापस से उस age में नहीं जा सकता अ मतलब हमें पता है कि एक चोटा बच्चा है वो अगर वो देयरे-धिरे करके अपनी proper तो पर एक height पर आ जाता है तो वह दबारा से छोटा नहीं हो सकता अगर हम यह प्लांट खो लेते हैं अगर हम फोग तो बहुत बटा का पेड़ हैं कि आप उस पेड़ को दुबारा से सीडी में कर सकते हैं नहीं तो यह हमारी जो ग्रोथ होती है लिविंग और अर्गनिस्म की मतलब अगर कोई और ग्रोफ कर चुका है तो वह दुबारा से अपनी उस हाइट पर नहीं जा सकता लेकिन देखें हमें पता है कि जो एक होती है मतलब कि उन्हें इतना ही ग्रोफ करना है लेकिन कुछ और मैंसे होते हैं जिनके कोई लिमिट नहीं होती है उनके ग्रोथ पूरी लाइफ टाइम तक चलती रहती है वह सब्सक्राइब हैं जो इंडिविजबल के जो मास और नंबर है उनमें जो में व्रिद्धी होन दोनों ग्रोथ के ट्विन करेक्टरिस्टेक्स हैं मतलब कि अगर क्वी और्गनेज्म का मास इंक्रीज हो रहा है कैसे उनके चाहिएनली हो या एक्सटर्नली हो रहें अगर मास इंक्रीज हो रहा क्राइब लिए कि इंडिवीजब की इंडिवीज्वल और इन्वो क्या होगा वह क्रोग के ट्भीन केरेक्टरिस्टिक्स होंगी अगर आप से पुछा जाएगी का इन्डिवीजब का मास इंडिवीज्व और वह ना दूसरा और जो κάंफ मास एंक्रीस होगा इनक्रीस होगा यह ग्रोथ को क्या इतने प्लांट है इससाब में किसकरक्तर होती है तो मतलब'RE धिरोजलियेक नेरे धिरोद canדंपाytyy का theory of dwnby herbida docey यह सब्सक्राइब करते हैं लिए में प्र्व्क्रासर इन अपने अपनी प्रीभी में अपनी में प्रीवेश्ट क्लासस के नहीं। इन धीरोग हमरे और्चिन हों फोग के हो फ्रीआट हिरा ग्रोल होग करते हैं, प्लां से नहीं ब्रांच भादा जाती है क्यों कि वह अपनी सेल को डिवाइड करके न्यू ब्रांच बना लेते हैं अगर हम यहीं पर इन यूमन बिंग को ले अगर उनकी बॉड़ी को पार्ट मालो कर दिया फिंगर ही ले लिजिया अगर उनकी फिंगर कट जाती है तो क्या वह बाकि कुछ और नजम होती है उतनी जादा नहीं होते हमारे बाद आगर आगर इसकुस करेंगे नेश्य आप्टर वगरा में आगे आगे मेरे नेक्स पॉइंट है आनिमल में ग्रोथ कुछ एज तक होती है फिर फिर यह कर दिविजन के थ्रूब मतब कि जो हमारे अनिमल हो तक हमीशा नहीं तो चувати नहीं पर जाना जएंगे तो अगर में हमारे टीशू कि तो हमारी बोड़ी के टिशू और वाने ना खराब हूँ जिससे के हमारी बोड़ी के जो सेल्स हैं वो हमेशा अपनी जगह बदलते रहते हैं मतलब न्यू सेल्स फॉर्म करते रहते हैं तो जो सेल डिविजन है पूरी लाइफ टाइम तक वो करता है लेकिन हमारी जो ग्रोथ है उसकी एक लेमिट होती है मतलब इस एज से कोई भी इन्हें इन्न विट्र कॉल्चर में microscope में देख़ेंगे cell count कर सकते हैं मतलब कि unicellular organism होते हैं उनके अंदर भी cell division से growth होती है मतलब amoeba को लेची वो किस के तरू grow करेगा cell के तरू अपनी cell division के तरू वो grow करता है growth उसके होती है और किसी भी unicellular organism की cell division किस के तरू देख सकते हैं in vitro culture के तरू microscope में अगर हम in vitro culture के तरू देखेंगे ता उनके cells को भी count कर सकते हैं ओकी next point हमारा है अधिकतर higher animals और plants में growth और reproduction mutually exclusive events है mutually exclusive events मतलब जब कोई भी event मतलब कोई भी काम एक समय पे ना हो पाए मतलब अगर growth हो रही है अगर growth हो रही है तो reproduction नहीं होगा अगर reproduction हो रही है तो growth नहीं होगा मतलब कि अगर हम example लें तो हमें coin को ले सकते हैं अगर हम किसी coin को toss करते हैं तो या तो head आता है या तो tail आता है कभी आपने देखानी होगा कि ऐसे अगर हम coin को हमने toss किया और head ऐसे lend किया जमीन पर कोईन और हैट टेल दोनों आगे नहीं या तो हैड आएगा या तो टेल आएगा उसे तरीके से या तो ग्रोथ होगी या फिर रेप्रडाक्शन होगा मतलब दोनों एक साथ नहीं हो सकते यह कुछ यह सरफ कुछ हायर प्लांस में भी होता है और अब हमने बताया था बोफी क्या पार्प्टेन से लिवंग और नर्स लिवंग दोनों ही ग्रोव करते हैं तो आप यहां पे आप अमारा यह पाउन्ट देखिए जो नौन लिवंग आप्जेक्ट है जैसे मानि पांटेंस हो गहिए या गोल् पत्थर हो घ iOS धि या रेद के टीले हो गए यह सब भी ग्रो करते हैं कैसे करते हैं लेकिन यह ग्रो कैसे करते हैं थो accumulation मतलब कि इनके बॉड़ी के ऊपर अगर रेट के टीले हो तो अगर और भी ज्यादा रेट उनके उपर करते हैं तो बहुत बड़े बन जाएंगे तो जो नौन लिविंग थेंग्स होते हैं वह किसके तरह ग्रो करते हैं थो accumulation मतलब उनका externally growth होती इंटरनली ग्रोथ नहीं होती है यहां पर देखिए अपने क्समें में क्या हमारे लिविंग और्गनिस्म में जो growth होती है अंदर क्यों और से होती है हमारे अंदर growth होती है किसके तरह internally होती है इसलिए हम growth को living organism के defining property नहीं माग सकते हैं प्रोथ जो होती है वो non-living में भी होती और living में भी होती है तो अब किसी की growth को देखे तो नहीं कहोते कि हां यह living है नहीं तो जो growth है वो non defining property of living organism होती है next point क्या है हमारा सभी living organism में यह character जिस जिन condition में observe होता है उनको explain करके हमें यह समझना चाहिए कि living system की characteristic क्या है मतलब कि हमें properly किसी भी living organism में characteristic को properly पढ़के अच्छे समझ के ही पताना समझना चाहिए एक्स्प्लेंड करना चाहिए यह पता होना चाहिए कि जो living organism है वह उसकी defining property या non defining property अगर हम growth के बारे में यह सब discuss नहीं करते तो हमें पता है नहीं चलता है कि वह non defining property है रैट चुकि देखो हमें पता है कि एक सिर्फ हम यह पता है कि एक dead organism है जो grow नहीं करता एक dead organism को छोड़कर बाकि सब लोग ग्रो करते हैं चाहिए वह living हो या non living mountains non living फिर भी वो ग्रो करते किसके तो accumulation के तो लेकिन living organism के internally grow करते हैं कैसे अंदर जो ग्रो करते हैं जो अब तक हमने growth के बारे में briefly discuss किया है और growth के बारे में discuss करके में यह पता चला है कि जो growth होती है वह एक non defining property living organism की जो कि non living organism भी ग्रो करते हैं through accumulation हम तो तो अब हम आज का फिनिश हो गया तो अब हम नेक्स्ट वीडियो में living organism की other characteristics के बारे में discuss करेंगे जैसे reproduction, cellular organization और बागी सब I hope आप सबको आज का वीडियो अच्छा लगा हो अगर आपको आज का वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज हमारे चैनल को लाइक कीजिए subscribe कीजिए and comment कीजिए thank you